लोकतंत्र में विपक्ष मजबूत रहे, लेकिन विपक्षी बेरोजगार हो गया है। विपक्ष को कोई काम ही नहीं है। बेरोजगारी इसी को कहते हैं। विपक्ष को समझ में नहीं आता है किस डायरेक्शन में हम चलें। अगर सरकार की सिर्फ आलोचना करते हैं तो आपको ये समझना चाहिए कि पाँच साल तक मोदी जी के आलोचना करते करते आप बिल्कुल सफाया हो गए।
देखने को मिला तो आप चुनौती मानते हैं तेजस्वी यादव?
आज जो आलोचना, मैं दावे के साथ आपको कह सकता हूं कि तेजस्वी यादव को इस बिल के बारे में कुछ भी पता नहीं है। वो पढ़ भी लेंगे तो उनको समझ में नहीं आएगा। जो आज मोदी सरकार कर रही है वो तो Bihar में हम कर चुके हैं। दलालों को अलग करना है, बिचौलियों को अलग करना है और मार्केट खुला करना है। किसानों के लिए बंधा हुआ मार्केट क्यों चाहिए? हम Bihar का किसान गोभी यहाँ दो रुपया किलो बेचता है, वो क्यों नहीं लखनऊ जाके चालीस रुपये बेचेगा? हम अपना धान यहाँ पंद्रह सौ देते हैं, एमएसपी नहीं मिलता है, हम क्यों नहीं जाकर के हरियाणा में उसको उन्नीस सौ में बेचेंगे? चिराग पासवान एक बड़ी पार्टी के नेता हैं और राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, तो अपने पार्टी को मजबूत करने की बात कर रहे हैं तो मैं क्यों उसका विरोध करूंगा? ये कोई नई बात नहीं, हर चुनाव के पहले होता है, महागठबंधन में नहीं हो रहा है। और सबसे दुख की बात है कि वहाँ तो ऐसे लोग हैं कुछ राजनीति में पनप गए हैं जात के नाम पर कि कभी इधर और कभी उधर जाकर के कुछ सीट ले लेते हैं और उसकी सौदेबाजी करते हैं। अब वो एक्सपोज हो चुके हैं, तो दोनों तरफ उनकी पूछ नहीं हो रही है, इसीलिए कंफ्यूजन बना हुआ है। बाकी मोटा मोटी दोनों तरफ गठबंधन, जो ओरिजिनल पार्टियां उनके बीच में तो गठबंधन है, आज नहीं तो कल सीट शेयरिंग हो जाएगी।
नमस्कार, News4nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। Bihar में चुनाव को लेकर शंखनाद हो चुका है, बहुत जल्द इलेक्शन भी संपन्न करा लिए जाएंगे। एक अक्टूबर से इलेक्शन की शुरुआत भी कर दी जाएगी, लेकिन बीजेपी कितनी तैयार है, क्योंकि समय बहुत कम है। ऐसे में बीजेपी की रणनीतियां क्या है, इस पर चर्चा करेंगे। इस वक्त हमारे साथ उत्तर प्रदेश के सह प्रभारी के साथ साथ बीजेपी के वरिष्ठ नेता Rameshwar Chaurasiya जी मौजूद हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं। सर, सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
Bihar में बीजेपी किस तरीके से दमखम के साथ चुनाव में उतरेगी, क्योंकि समय बहुत कम है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का जो विस्तार हुआ, खासकर नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह जी जब अध्यक्ष बने और आज नड्डा जी अध्यक्ष हैं, तो 11 करोड़ तो हमारे मेंबर हो गए थे जब अमित शाह जी अध्यक्ष थे।
जी,
आज नड्डा जी की अध्यक्षीय काल में 15 करोड़ मेंबर हो गए। 15 करोड़ का अर्थ होता है कि हर बूथ पर 200 हमारे कार्यकर्ता हैं। तो चुनाव कभी भी हो, भारतीय जनता पार्टी इसके लिए तैयार रहती है। भारतीय जनता पार्टी को इसके लिए नहीं सोचना है, क्योंकि ये कार्यकर्ता आधारित पार्टी है। ये कोई व्यक्ति नहीं तय करता है कि जब वो व्यक्ति जाएगा, चाहेगा तब तैयारी होगी। हमारी तैयारी सालों भर चलते रहती है, हमारा कार्यक्रम सालों भर चलता रहता है। ये पहली पॉलिटिकल पार्टी है दुनिया की कि सरकार में रहते हुए संगठन का विस्तार।
अपोजिशन में रहते हुए संगठन का विस्तार आपने सुना होगा, लेकिन सरकार में रहते हुए संगठन का विस्तार बहुत कम पार्टियां करती है।
जी।
इसीलिए हमारी चुनाव की तैयारी परमानेंट रहती है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय पार्टी है और इस देश में हर प्रदेश में कभी ना कभी साल में दो बार चुनाव होने ही होने हैं। इसीलिए कि जो राष्ट्रीय पार्टी है और खासकर हम छः साल से सरकार में हैं मोदी जी के नेतृत्व में, तो ये हमारा दायित्व भी बनता है कि हर प्रदेश में विकास के काम को जमीन तक उतारने के लिए हमारे कार्यकर्ता संकल्पित रहते हैं। इसलिए हमारी तैयारी पूरी है और इस चुनाव में भी हम टू थर्ड मेजोरिटी से एनडीए की सरकार बनाएंगे।
मुद्दे की बात करें तो जिस तरीके से हर मुद्दे को लेकर सियासत हो रही है, बीजेपी कौन से मुद्दे को लेकर जमीन पर जाएगी?
देखिए, हमारा मुद्दा तो एक ही है, जो दीनदयाल जी का सपना था और खासकर कर्पूरी जी और लोहिया जी का जो सपना था, भले पार्टियां अलग-अलग थी, वो समाजवादी थे, ये जनसंघ में थे, लेकिन सपना एक ही था कि जो निचले पायदान पर बैठा हुआ व्यक्ति तक विकास पहुंचे, राजनीति इसके लिए होनी चाहिए, राजनीति व्यक्तिगत नहीं होनी चाहिए। मैं इससे बहुत ही पीड़ित होता हूं जब राजनीति सिर्फ आरोप प्रत्यारोप की होती है और विकास पर चर्चा नहीं होती है, और खासकर उन पर चर्चा नहीं होती है जो आज़ादी के बाद से जिनके नाम पर वोट तो लिए गए लेकिन उनके उत्थान के लिए जो काम होने चाहिए वो नहीं किए गए। उसमें आते हैं दलित भी आता है, दलित के नाम भी बहुत राजनीति हुई, और खासकर जो अति पिछड़ी जातियां हैं, जो बत्तीस परसेंट पैंतीस परसेंट जिनकी जनसंख्या है, जिनका उत्थान का सपना कर्पूरी जी, दीनदयाल जी और लोहिया जी ने देखा था, कहीं ना कहीं वो बैकग्राउंड में चला गया है।
जी।
तो भारतीय जनता पार्टी की कोशिश है और खासकर मोदी जी की सरकार की कोशिश है कि वो जो कौशल विकास, जिसको आप स्किल इंडिया कहते हैं, उसको हर प्रदेशों में हर जिला तक ले जा करके उन लोगों को प्रशिक्षित किया जाए ताकि देश की इकोनॉमी में वो कंट्रीब्यूट कर सके। वो प्रोडक्टिव क्लास है। प्रोडक्टिव क्लास जब तक एक्टिव नहीं होगा, जब तक ट्रेंड नहीं होगा, तब तक Bihar विकसित नहीं हो सकता।
विपक्ष तो ये आरोप लगा रहा है कि बेरोजगारी की संख्या बढ़ गई है, बेरोजगार ज़्यादा है, यहाँ तक कि सड़क पर उतरकर हक की लड़ाई लड़ रहे हैं। ना तो केंद्र की सर, मोदी सरकार उन पर लेकर उनको लेकर कुछ नया कुछ कानून बनाती है, कोई योजना लागू होता है, या फिर nitish kumar की बात करें तो जेडीयू भी इसको लेकर कुछ खास कर नहीं रही है। ऐसे में विपक्ष का आरोप है कि बेरोजगारों को साइड किया जा रहा है, किनारे किया जा रहा है।
आपने सही बोला, हम चाहते थे कि लोकतंत्र में विपक्ष मजबूत रहे, लेकिन विपक्ष ही बेरोजगार हो गया है। विपक्ष को कोई काम ही नहीं है। बेरोजगारी इसी को कहते हैं। विपक्ष को समझ में नहीं आता है किस डायरेक्शन में हम चलें, लोकतंत्र को कैसे मजबूत करें, विकास की बात कैसे मजबूत करें। विपक्ष का ये काम नहीं है कि जो सरकार करती है उसकी सिर्फ आलोचना करें। अगर सरकार की सिर्फ आलोचना करते हैं तो आपको ये समझना चाहिए कि पाँच साल तक मोदी जी के आलोचना करते करते आप बिल्कुल सफाया हो गए। आज जो आलोचना कर रहे हैं उनको तो लोकसभा में आज एक भी सीट नहीं है। उनको इस पर ध्यान देना चाहिए कि आप संवैधानिक पद पर रह करके अनर्गल प्रलाप तो करते हैं, तब भी जनता आपको नकार देती है। इसीलिए अपोजिशन की विश्वसनीयता कम हो रही है, ये लोकतंत्र के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है।
तेजस्वी यादव ने जिस तरीके से किसान बिल को लेकर ये कहा कि ये किसान विरोधी बिल है, जिस तरीके से केंद्र सरकार ने इसे पास करा दिया दोनों सदनों से, कहीं ना कहीं केंद्र सरकार भी किसान विरोधी है। साफ तौर पर जिस तरीके से patna की सड़कों पर वो उतरे, जन सैलाब भी आज देखने को मिला, तो आप चुनौती मानते हैं तेजस्वी यादव?
मैं दावे के साथ आपको कह सकता हूँ कि तेजस्वी यादव को इस बिल के बारे में कुछ भी पता नहीं है। वो पढ़ भी लेंगे तो उनको समझ में नहीं आएगा। जो आज मोदी सरकार कर रही है वो तो Bihar में हम कर चुके हैं। दलालों को अलग करना है, बिचौलियों को अलग करना है और मार्केट खुला करना है। किसानों के लिए बंधा हुआ मार्केट क्यों चाहिए? हम भिंडी अपने खेत में दस रुपया में पाँच किलो बेच देते हैं गांव में, और patna में आकर के आप चालीस रुपये बेचें, हम क्यों नहीं patna में आकर के बेचेंगे? Bihar का किसान गोभी यहाँ दो रुपया किलो बेचता है, वो क्यों नहीं लखनऊ जाके चालीस रुपये बेचेगा? हम अपना धान यहाँ पंद्रह सौ देते हैं, एमएसपी नहीं मिलता है, हम क्यों नहीं जाकर के हरियाणा में उसको उन्नीस सौ में बेचेंगे? तो मोदी सरकार ने ही तो किया है। ये सिंपल सा चीज, ये नहीं वो बता रहे हैं गलत क्या है, वो सिर्फ विरोध कर रहे हैं। किस लिए विरोध कर रहे हैं? ये तो किसान खुश है इससे, क्योंकि आपको बता दूं हरियाणा पंजाब कुछ प्रदेशों में आप जाएंगे तो वहां बाजार समिति के नाम पर सरकार में बैठे लोग किसानों का दोहन कर रहे थे, उनसे वसूली कर रहे थे, वो लोग ज्यादा छटपटा रहे हैं। इसीलिए मोदी सरकार ने जी जो किया है, आप देखिएगा लॉन्ग टर्म में किसान और किसानों के लिए तो सबसे पहले उन्होंने किया। आप क्या समझ रहे हैं कि रोपनी का समय आ गया, बीज बोने का समय आ गया, गेहूं का समय आ गया, किसान को जो दो हज़ार करके छः हज़ार रुपये मिल रहे हैं पर एकड़, हर किसान को कितना वो संबल होगा। दूसरे के महाजन के सामने हाथ नहीं बैठा, उसको फैलाना पड़ रहा है। इसलिए किसानों के लिए जो मोदी सरकार कर रही है, इससे छटपटा रहे हैं, बिल से नहीं छटपटा रहे हैं कि इतना काम मोदी सरकार किसानों के लिए कर रही है कि इनको समझ में नहीं आ रहा है कि आगे ये विरोध करें तो किसका करें।
चुनाव काफी नजदीक आ चुका है और ऐसे में अभी तक सीट शेयरिंग को लेकर कोई मसला सॉल्व नहीं हुआ है। चिराग पासवान लगातार तल्खी बढ़ा रहे हैं, मुश्किलें बढ़ती जा रही है क्या?
देखिए, चुनाव के समय आप देखेंगे कि हर व्यक्ति चाहता है कि हमारी हिस्सेदारी बढ़े, जिसके चलते बयानबाजी भी होती है, जिसके चलते बैठकें भी होती हैं। नहीं तो हमारा तो समझौता बीस साल से है, तो ये हो जाना चाहिए था। लेकिन आप जानते हैं कि हर चुनाव अलग प्लेटफॉर्म पर लड़ा जाता है, हर की फ्रेम ऑफ रेफरेंस बदलते रहती है, परम्यूटेशन कम्बिनेशन बदलता है, हर व्यक्ति अपने को मजबूत करना चाहता है, इसमें गलत क्या है। चिराग पासवान एक बड़ी पार्टी के नेता हैं और राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, तो अपने पार्टी को मजबूत करने की बात कर रहे हैं, तो मैं क्यों उसका विरोध करूं?
कोई भी कर रहा है, मैं किसी का विरोध नहीं करता। हम भी अपने पार्टी को मजबूत कर रहे हैं, हर पार्टी अपने पार्टी को, हर व्यक्ति अपने पार्टी को मजबूत कर रहा है, तो अच्छी बात है। लेकिन अंततः आप देखेंगे ये कोई नई बात नहीं, हर चुनाव के पहले होता है, महागठबंधन में नहीं हो रहा है। और सबसे दुख की बात है कि वहाँ तो ऐसे लोग हैं कुछ राजनीति में पनप गए हैं जात के नाम पर कि कभी इधर और कभी उधर जा करके कुछ सीट ले लेते हैं और उसकी सौदेबाजी करते हैं। अब वो एक्सपोज हो चुके हैं, तो दोनों तरफ उनकी पूछ नहीं हो रही है, इसीलिए कंफ्यूजन बना हुआ है। बाकी मोटा मोटी दोनों तरफ गठबंधन, जो ओरिजिनल पार्टी है उनके बीच में तो गठबंधन है, आज नहीं तो कल सीट शेयरिंग हो जाएगी।
आप चार बार विधायक भी रह चुके हैं, तो इस बार किस चुनावी रण में उतरने की तैयारी, कौन से क्षेत्र को आप चुनने वाले हैं, वहां के लिए क्या कुछ करने की रणनीति?
देखिए, हमारी पार्टी में केंद्रीय नेतृत्व तय करता है, चुनाव समिति हमारी वो तय करती है, और हम लोग पार्टी के कार्यकर्ता हैं। पार्टी जो जिम्मेवारी देती है वो करती है। पार्टी कहती है चुनाव लड़ो, चुनाव लड़ती है। पार्टी कहती है जाकर के यूपी का प्रभार देखो, प्रभार देखते हैं।
तो मूड बनाया है आपने चुनाव लड़ने?
तो पार्टी पार्टी जहां से कह देगी वहीं से लड़ेंगे। ऐसे हम लोग तैयारी कर रहे हैं, पूरे जिले में, पूरे प्रदेश में घूम रहे हैं। हम लोग ऐसा नहीं कि कोई कंस्टिट्यूएंसी में घूमते हैं, जिले का जिम्मेवारी दी जाती है, कभी दूसरे जिले में भी जाते हैं, जो वरिष्ठ लोग होते हैं घूमते रहते हैं। तो हम लोग इस सबसे तैयारी कर रहे हैं। और आप जब कंस्टिट्यूएंसी की बात करते हैं तो मैंने आपको बताया ना, हर बूथ पर हमारे 200 कार्यकर्ता है, वो तो दिन रात काम करते ही रहते हैं। दूसरी पार्टियों जैसा नहीं है कि टिकट मिलेगा तो जाएगा वही व्यक्ति काम करेगा। हमारा काम चल रहा है, टिकट जिसको भी मिलेगा हर बूथ का वो 200 कार्यकर्ता जिम्मेवारी लेगा, उसको जिता करके भेजेगा।
तो पूरी बूथ लेवल पर तैयारी बीजेपी के जोरों पर हो रही है। चुनाव नजदीक है, इसको लेकर बीजेपी तैयार है। मुद्दे भी हथिया लिए गए हैं, किस मुद्दे को लेकर जनता के बीच उतरना है, बीजेपी ने पहले ही ये प्लानिंग कर ली। आपने पहले ही वर्चुअल रैली में देखा होगा किस तरीके से अमित शाह ने गरजा था और किस तरीके से हर मुद्दे को लेकर उन्होंने गिनाने की कोशिश की थी कि केंद्र की मोदी सरकार और Bihar की नीतीश सरकार दोनों मिलकर Bihar के को हर क्षेत्र में आगे बढ़ाने की पूरी कोशिश कर रही है और आगे की रणनीतियां भी कुछ इस प्रकार है। देखना दिलचस्प होगा कि सीट शेयरिंग का मसला कैसे सॉल्व होता है, किसके पाले में कितनी सीट जाती है और इस बार किसके सर पर सहरा सजता है। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4nation। नमस्कार।